Hello students, welcome to our channel SimplyMathematical. आज के इस Video में हम class twelfth miscellaneous exercise on chapter six problem number twenty to twenty four solve करेंगे, ठीक है ना। तो uh, मैंने problem one to nine, one to eighteen पहले से ही सॉल्व कर दिए है, ठीक है ना। नाइनटीन्थ प्रॉब्लम जो है वो डिलीटेड प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो हम अब ट्वेंटी प्रॉब्लम से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और ये जो प्रॉब्लम्स है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर वो सारे एम सी क्यूज़ है, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो ट्वेंटी क्वेश्चन अब देखते हैं। तो ट्वेंटी क्वेश्चन है, the slope of the tangent to the curve x equal to t square plus three t minus eight y equal to two t square minus two t minus five at the point two comma minus one is, ये सारे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, slope of the tangent, okay. और कर्व जो है वो इस तरह से दिया हुआ है, ठीक है, एक्स और वाई की टर्म्स में, जो कि फंक्शंस ऑफ टी है, ओके। हमें स्लोप फाइंड करना है टेंजेंट का उस इस कर्व में at the point two comma minus one, ठीक है। तो देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे इसको। ट्वेंटियथ, तो यहाँ पे x equal to t square plus three t minus eight दिया हुआ है और y equal to two t square minus two t minus five, ठीक है। अब अगर हम स्लोप ऑफ टेंजेंट फाइंड करें तो उसके लिए हमें dy by D x की ज़रूरत है, ठीक है। तो dy by d x is equal to, since this functions are given in terms of t, ठीक है, uh, क्योंकि ये फंक्शन t फंक्शन है, तो हमें क्या करना होगा, चेन रूल यूज़ करना होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आ जाएगा dy by D T, ठीक है, divided by d x by d t, that is derivative of y with respect to t और derivative of x with respect to t, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, derivative of y with respect to t का मतलब है derivative of this y with respect to t, so that is two multiplied by derivative of t square is two t, ठीक है, minus derivative of two t is two, ठीक है, और derivative of minus five is zero. तो ये आ जाएगा divided by d x by d t. तो derivative of x with respect to t, तो derivative of t square is two t, ठीक है, derivative of three t is three, तो ऐसे आ जाएगा, ठीक है। तो d y by d x क्या होगा, two multiplied by two t is four t minus two divided by two t plus three, ठीक है। तो d y by d x तो हमें मिल गया, और वो किस टर्म्स में है, टी टर्म्स में, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड करना है, d y by d x at two comma minus one, that is slope of the tangent at the point two comma minus one. तो टू कॉमा माइनस वन ही हमें पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, ये जो है वो एक्स कोऑर्डिनेट है, तो two is equal to this, ठीक है। टू जो कि एक्स कोऑर्डिनेट है which is equal to t square plus three t minus eight, ठीक है। और ये जो माइनस वन है which is equal to y, ठीक है, क्योंकि ये वाई कोऑर्डिनेट है, which is equal to two t square minus two t minus five, ठीक है। यहाँ पे हमें टी फाइंड करना है क्योंकि स्लोप जो हमें मिलेगा वो कैसे मिलेगा, वो टी की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर कर मिल, मिलेगा, ठीक है ना। तो उसी लिए हमें टी फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कौन से इक्वेशन मिले हैं, t square plus three t minus eight equal to two, ठीक है, and two t square minus two t minus five equal to minus one, ठीक है। ये दो इक्वेशन हमें मिले हैं। तो अगर हम इसे वन कह दें और इसे टू कह दें तो फ्रॉम वन हमें क्या मिलेगा, t square plus three t minus eight, ठीक है। और ये जो टू है वो यहाँ पर हम ले सकते हैं, तो minus two equal to zero मिलेगा, ठीक है। तो अगर ये हम सिंप्लीफाई करें तो हमें मिलेगा t square plus three t minus ten equal to zero, ठीक है ना। तो ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो हमें ये फैक्टराइज करना है। तो कैसे फैक्टराइज करेंगे, t square minus five t, ठीक है, plus two t minus ten equal to zero, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे टी कॉमन ले ले तो हमें मिलेगा t multiplied by t minus five plus यहाँ पे टू कॉमन ले ले तो मिलेगा two multiplied by t minus five equal to zero, ठीक है। अब ये हम कॉमन ले सकते हैं, तो t minus five multiplied by t plus two equal to zero मिलेगा, ठीक है। तो हमें क्या मिल गया, t is equal to five या t is equal to minus two, ठीक है, यहाँ से। अब हम क्या करेंगे, अब हम सेकेंड इक्वेशन लेंगे जो कि ये है। तो फ्रॉम टू Two t square minus two t minus five equal to minus one है यहाँ पे, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, two t square minus two t minus five plus one, अगर हम माइनस वन यहाँ पे लाए इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो two t square minus two t और ये हो जाएगा minus four equal to zero, ठीक है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ टू कॉमन ले सकते हैं, तो two multiplied by t square minus t minus two equal to zero आ जाएगा, ठीक है। तो अगर हम ये टू यहाँ पे ले ले दूसरी साइड, तो हमें मिलेगा t square minus t minus two equal to zero, ठीक है। और ये अगर हम फैक्टराइज करें तो क्या मिलेगा, ये हम लिख सकते हैं t square minus two t plus t minus two equal to zero, ठीक है। तो हमें मिलेगा t minus two multiplied by t plus one, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पे हमें ये मिलेगा, तो हमें मिलेगा t इक्वल टू टू और t equal to minus one, ठीक है। तो ये दो वैल्यू हमें मिलेगी। यहाँ पे मैंने क्या किया है, प्लस थ्री था तो मैंने माइनस फाइव और टू ले लिया था, तो ये गलत है, ठीक है। ये है प्लस और ये है माइनस, क्योंकि हमें प्लस थ्री चाहिए, five minus two is plus three, so यहाँ पे भी प्लस फाइव होगा और यहाँ पे भी प्लस फाइव, ठीक है, और यहाँ माइनस आ जाएगा। तो यहाँ पे प्लस फाइव और यहाँ पे माइनस, तो ये होगा माइनस फाइव, ये होगा प्लस टू, ठीक है। तो ऐसे आ जाएगा। तो कौन से दो टी वैल्यू सेम है, तो ये जो t इक्वल टू टू है वो सेम है, ठीक है। और सो तो टी वैल्यू क्या होगा, जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है वो होगा t इक्वल टू टू, ठीक है। तो टी वैल्यू हमें मिल गई है, क्या है वो, t इक्वल टू टू, ठीक है। ये हमने दो इक्वेशन सॉल्व किए और हमें मिल गया टी वैल्यू। तो यहाँ पे हमें मिला t इक्वल टू टू। तो इस t इक्वल टू टू को अब हम सब्स्टिट्यूट करेंगे किसमें, d y by d x में। तो d y by d x at t equal to two which is equal to d y by d x हमें मिला था four t minus two divided by two t plus three at the point t equal to two, ठीक है। तो ये हो जाएगा four multiplied by two minus two divided by two multiplied by two plus three, ठीक है। तो ऐसे मिलेगा। तो फोर टू ज़ार एट माइनस टू मिलेगा, फोर टू टू ज़ार फोर प्लस थ्री मिलेगा, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, थ्री सॉरी सिक्स, ठीक है, eight minus two which is six divided by seven. तो d y by d x at the point t equal to two is what, six by seven, ठीक है। और वो ऑप्शन कौन सा है, B option. So option B is the correct answer, ठीक है। तो ये था solution of the problem 20। अब हम Problem 21 सॉल्व करेंगे। तो Problem 21 है ये, the line y equal to m x plus one is a tangent to the curve y square equal to four x if the value of m is, तो हमें क्या दिया हुआ है, लाइन जो कि टेंजेंट है किस कर्व पर, y square equal to four x पर, ठीक है ना। हमें क्या फाइंड करना है, वैल्यू ऑफ m, ये, ठीक है। तो हमें y equal to m x plus one ये टेंजेंट दिया हुआ है, ठीक है, to the curve y square equal to four x, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें वैल्यू ऑफ m फाइंड करनी है, ठीक है ना। तो अगर हम यहाँ से स्लोप ऑफ टेंजेंट देखें तो क्या है वो, slope of y equal to m x plus one क्या होता है, इज इक्वल टू ये जो m है, ठीक है, क्योंकि ये जो लाइन है उसका इक्वेशन कौन से फॉर्म में है, y equal to m x plus c. तो slope of line y equal to m x plus c क्या होता है, m, ठीक है, ये आपको पता है। तो slope of y equal to m x plus one is m, ठीक है। अब अगर हम ये इक्वेशन यूज़ कर कर d y by d x निकालें तो हमें क्या मिलेगा, देखते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, पहले d y by d x तो फाइंड ही करना होगा, ठीक है ना। तो d y by d x find करेंगे तो हमें क्या दिया हुआ है, y square equal to four x, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम डेरिवेटिव ऑन बोथ साइड्स ले ले तो क्या मिलेगा, two y d y by d x, ठीक है। डेरिवेटिव ऑफ वाई स्क्वायर जो है वो टू वाई है, multiplied by, by chain rule आपको क्या मिलेगा, d y by d x, ठीक है, equal to four times derivative of x is one, ठीक है। तो हमें मिलेगा d y by d x equal to four divided by two y, ठीक है। तो d y by d x होगा टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, तो टू बाई वाई, ठीक है ना। तो ये हमें मिल गया d y by d x, ठीक है। अब अगर हम एक पॉइंट ले लें यहाँ पे ए कॉमा बी, ओके, जो कि टेंजेंट पर भी है और कर्व पर भी है, तो अगर ये ऐसा कर्व है यहाँ पे, तो ये अगर हम पॉइंट ए कॉमा बी ले ले, ठीक है, जिसका टेंजेंट ये है y equal to m x plus one, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि देख सकते हैं कि ये पॉइंट जो है ए कॉमा बी वो टेंजेंट पर भी होगा और इस कर्व पर भी होगा, ठीक है। तो let a comma b be a point on the curve, okay, at which the tangent is y equal to mx plus 1, ठीक है। ऐसे हम एक पॉइंट लेते हैं a comma b, ठीक है, on the curve at which जो टेंजेंट जो है वो ये है y equal to m x plus one, ठीक है ना। तो अगर हम इस पॉइंट पर स्लोप देखें, ठीक है, d y by d x at the point a comma b, वो क्या होगा, वो होगा slope of tangent y equal to m x plus one, ठीक है, क्योंकि इस पॉइंट पर टेंजेंट क्या है, y equal to m x plus one, तो स्लोप जो है, ठीक है, जो कि d y by d x at the point a comma b करके हमें मिलेगा, वो स्लोप क्या होगा, slope of the tangent which is the same tangent y equal to m x plus one, ठीक है ना। तो d y by d x अगर हम देखें वो क्या है, टू बाई वाई इस पॉइंट पर ए कॉमा बी, ठीक है, which is equal to slope of the tangent y equal to m x plus one क्या है, एम, ठीक है, यहाँ पे हमने फाइंड किया है, तो यह है एम, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, टू डिवाइडेड बाय ये जो y है वो b है, इक्वल टू एम मिलेगा, ठीक है ना। तो ये है m, तो ये इक्वेशन हमें मिल, मिला है, एक इक्वेशन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि ये जो पॉइंट ए कॉमा बी है वो कर्व पर भी है, ठीक है ना, देखो, ठीक है। तो since a comma b is on the curve, ठीक है, therefore a comma b satisfy the equation of the curve. कौन सा curve, y equal y square equal to four x, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, बी स्क्वायर, ठीक है, equal to four times x coordinate क्या है, ए, तो b square equal to four a मिलेगा। तो ये है इक्वेशन वन, ये है इक्वेशन टू, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन हमें मिले हैं, ठीक है। अगर हम अब ये जो इक्वेशन है यहाँ पे वो भी यूज़ करें, ठीक है, क्योंकि ए कॉमा बी जो है वो टेंजेंट पर भी है, क्योंकि ये टेंजेंट जो है वो ए कॉमा बी से पास होता है, ठीक है ना। तो ये ये जो पॉइंट ए कॉमा बी है वो टेंजेंट पर भी है, तो हम क्या लिख सकते हैं, since a comma b also lies on the tangent y equal to mx plus 1, ठीक है, therefore a comma b satisfies the equation y equal to mx plus 1, ठीक है। तो y क्या होगा, b equal to m, x होगा a plus 1, ये आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये है थर्ड इक्वेशन, ठीक है। तो ये तीनों इक्वेशन हम यूज़ करेंगे, ठीक है, to find the value of m, ठीक है। तो, uh, तो अगर हम वन, टू और थ्री इक्वेशन देखें यहाँ पे, तो इक्वेशन वन है two by b equal to m, ठीक है। इक्वेशन टू है b square equal to four a, और इक्वेशन थ्री क्या है ये, ठीक है। तो अगर हम इक्वेशन वन जो है वो थ्री में सब्सटीट्यूट करें यहाँ पे, ठीक है, तो देखते हैं क्या मिलेगा। तो substituting वन इन थ्री, ठीक है, क्या मिलेगा हमें, b इक्वल टू एम क्या है, m is equal to two by b, ठीक है, from one multiplied by a, ठीक है, प्लस वन ऐसे मिलेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये b is equal to two a divided by b plus one, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे ये जो वन है वो उस साइड ले ले तो क्या मिलेगा, b minus one is equal to two a divided by b, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो b है वो यहाँ ले लेंगे, तो b multiplied by b minus one is equal to two a, ठीक है ना। तो हमें क्या मिलेगा, b square minus b is equal to two a, ठीक है, ऐसे मिलेगा। अब अगर ये इक्वेशन हम देखें, ठीक है, और जो दूसरा इक्वेशन है उसको देखें यहाँ पे, ठीक है, तो ये दो इक्वेशन हमें यूज़ करने हैं, ठीक है, फिर से। तो हमें क्या मिलेगा देखते हैं। तो इसको अगर हम फोर कहें तो सब्सटीट्यूटिंग टू इन फोर, ठीक है, हमें क्या मिलेगा, four a the whole square minus b is equal to two a, ठीक है, ऐसे मिलेगा। तो ये हो जाएगा sixteen a square minus b is equal to two a, ठीक है। ओके, तो b square is equal to four a है यहाँ पे, तो ये नहीं होगा स्क्वायर, ठीक है। ये जो बी स्क्वायर है वो पूरा फोर ए है, ठीक है ना। तो four a minus b equal to two a आ जाएगा, तो हमें मिलेगा माइनस बी, ठीक है, इक्वल टू टू ए, और ये अगर हम यहाँ पे ले आए तो क्या मिलेगा, माइनस फोर ए, ठीक है। तो minus b is equal to minus two a मिल जाएगा, ठीक है। तो b is equal to two a हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन भी हमें मिला है, तो ये इक्वेशन हम कहेंगे फाइव, ठीक है। तो अगर हम ये फाइव जो है, ठीक है, फिर से टू में सब्सटीट्यूट करें तो क्या मिलेगा, तो सब्सटीट्यूटिंग five in two, तो हमें मिलेगा, देखो फाइव क्या है, b square equal to four a है, ठीक है ना, b square equal to four a है। तो हम अगर ये सब्स्टिट्यूट करें तो क्या मिलेगा, two a square equal to four a, ठीक है, उसका मतलब है four a square is equal to four a, ठीक है ना। तो अगर हम फोर ए स्क्वायर और ये यहाँ पे ले आए तो क्या मिलेगा, फोर ए, ठीक है, four a minus four a equal to zero, तो हम यहाँ पे फोर ए कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पे रहेगा a minus one equal to zero, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, a is equal to zero यहाँ से, या a is equal to one, ठीक है, दो वैल्यू मिलेंगे, ठीक है। तो अगर हम ये दो वैल्यू यूज़ कर कर b फाइंड करें तो when a is equal to zero, what is b, b is equal to two times zero which is zero, और ये कहाँ से है, फ्रॉम फाइव, ये यहाँ पे हमने सब्स्टिट्यूट किया है, ठीक है ना। और अगर, अ, when a is equal to one, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, फाइव इक्वेशन से, तो इक्वेशन फाइव से b is equal to two times one which is two, ठीक है, तो ऐसे मिलेगा हमें। तो हमें क्या मिलेगा, b इक्वल टू टू, ठीक है ना, तो b इक्वल टू टू और b इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे जो b वैल्यूज़ है वो सब्सटीट्यूट कर दे, ठीक है, ये, ये दो, ये जो दो वैल्यूज़ है b के वो सब्सटीट्यूट कर दे किस इक्वेशन में, इक्वेशन वन, ठीक है, यहाँ पे, क्योंकि m is equal to two by b, so यहाँ पे अगर हम सब्सटीट्यूट कर दे तो क्या मिलेगा, तो फ्रॉम वन, ठीक है, m is equal to two by, uh, zero, तो वो क्या होगा, इन्फिनिटी। तो ये तो ऑप्शन नहीं है, ठीक है, uh, when b is equal to zero, ठीक है, तो ये ऑप्शन डिस्कार्डेड है। तो when b is equal to two, m क्या मिलेगा, टू डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, विच इज़ वन, तो ये ऑप्शन है, ठीक है, तो ये है करेक्ट ऑप्शन, ठीक है, ऑप्शन ए, ठीक है ना, ये करेक्ट ऑप्शन है। तो ये था सॉल्यूशन ऑफ 21। अब हम देखेंगे सॉल्यूशन ऑफ 22, ठीक है। तो सॉल्यूशन ऑफ 22, 22 प्रॉब्लम है the normal at the point 1 comma 1 on the curve 2y plus x square is equal to 3 is, okay. So हमें यहाँ पे इक्वेशन ऑफ नॉर्मल फाइंड करना है इस कर्व पर एट द पॉइंट 1 कॉमा 1, ठीक है ना। तो ये हम अब देखेंगे कैसे सॉल्व करेंगे वो। तो two y plus x square equal to 3, ठीक है, ये हमें कर्व दिया है और जो पॉइंट दिया है वो है 1 कॉमा 1। तो अगर हम d y by d x पहले फाइंड करें इस इक्वेशन से, तो हमें क्या मिलेगा, हमें बोथ साइड्स डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो 2 times d y by d x, ठीक है, plus derivative of x square है two x equal to derivative of 3 है 0, ठीक है ना। तो हमें मिलेगा, अगर हम 2 कॉमन ले लें तो d y by d x plus x, ठीक है, इक्वल टू 0, ठीक है। तो अगर हम 2 उस साइड ले लें तो हमें मिलेगा d y by d x plus x equal to 0, ठीक है। तो ये होगा d y by d x equal to minus x, ठीक है ना। तो ये हमें मिलेगा। अब हम क्या करेंगे, हमें इक्वेशन ऑफ नॉर्मल फाइंड करना है एट दिस पॉइंट। सो हमें पहले स्लोप ऑफ नॉर्मल चाहिए एट दिस पॉइंट, ठीक है। तो slope of normal at 1 comma 1 क्या होता है, minus one by d y by d x at the point 1 comma 1, ठीक है। ये फॉर्मूला है स्लोप ऑफ नॉर्मल का, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, minus one divided by minus x at the point 1 comma 1, ठीक है। तो ये होगा minus one divided by minus x at the point x equal to 1, ठीक है ना। तो हमें मिलेगा minus one divided by minus one, तो वो होगा 1, ठीक है। तो slope of normal at 1 comma 1 क्या है, 1, ठीक है। और अगर हम इक्वेशन ऑफ नॉर्मल फाइंड करें तो क्या मिलेगा, equation of normal at one comma one is, ठीक है, minus, sorry, y minus one equal to slope of normal, ठीक है, at one comma one multiplied by x minus the x coordinate जो कि वन है, ठीक है ना। तो हमें ये मिलेगा, तो this implies y minus one is equal to slope है one multiplied by x minus one, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, y minus one equal to x minus one, ठीक है। और ये जो माइनस वन है और ये माइनस वन है वो कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा y इक्वल टू एक्स, ठीक है। या हम ये लिख सकते हैं यहाँ पे ज़ीरो और ये अगर y यहाँ पे ले ले तो हमें मिलेगा x माइनस वाई, तो which is nothing but x minus y equal to zero, ठीक है। तो ये इक्वेशन है आंसर, ओके, Problem 22 का। तो कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन डी, ठीक है, इज द करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो ये था सॉल्यूशन ऑफ Problem 22। अब हम Problem 23 सॉल्व करेंगे। तो Problem 23 क्या है, the normal to the curve x square equal to four y, ठीक है, passing through the point one comma two is what, okay. ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, normal to the curve which is passing through the point one comma two, ठीक है। तो ये जो नॉर्मल है वो किस पॉइंट से पास हो रहा है, वन कॉमा टू, ठीक है। तो देखते हैं ये कैसे सॉल्व करेंगे। तो 23, तो हमें कर्व दिया हुआ है x square equal to four y, ठीक है, और पॉइंट जो है वो क्या है वन कॉमा टू, और normal is passing through the point one comma two, ठीक है। तो अगर ये कर्व है यहाँ पे, ठीक है, तो ऐसा, ठीक है ना, ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है यहाँ पे, तो ये है x square equal to four y, ठीक है, और जो नॉर्मल है वो किस पॉइंट से पास हो रहा है, वन कॉमा टू इससे। तो ऐसा ये नॉर्मल है और यहाँ पे वो टेंजेंट होगा, ठीक है ना, ये टेंजेंट है और ये नॉर्मल है, ठीक है। तो हमें पहले क्या करना होगा, हमें पहले एक पॉइंट लेना होगा ए कॉमा बी यहाँ पे कर्व में, एट विच टेंजेंट क्या है ये, which is passing through which point one comma two, ठीक है। तो ऐसा हमें एक पॉइंट लेना होगा कर्व पे। तो let A comma B be a point, ठीक है, on the curve x square equal to four y, ठीक है, at which normal is passing through one comma two, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे स्लोप ऑफ द नॉर्मल का फॉर्मूला यूज़ कर कर ये पॉइंट फाइंड करें, ठीक है, तो देखते हैं क्या मिलेगा, ठीक है। तो स्लोप ऑफ द नॉर्मल क्या है, slope of normal at A comma B, ठीक है, is equal to minus one divided by d y by d x at the point A comma B, ठीक है। तो वो क्या होगा, this is equal to minus one divided by, तो d y by d x पहले हमें फाइंड करना है, ठीक है ना, इस इक्वेशन से। तो वो क्या होगा, अगर हम देखें x square equal to four y, तो अगर हम बोथ साइड डिफ्रेंशिएट करें तो क्या मिलेगा, यहाँ पे two x equal to four times derivative of y is d y by d x, ठीक है। तो d y by d x क्या आ जाएगा, two x divided by four, ठीक है। तो d y by d x is equal to two one ज़ार टू, टू टू ज़ार four, so that is x by two, ठीक है। तो एक्स बाई टू आ जाएगा यहाँ पे at the point A comma B, ठीक है। तो which is equal to one minus one by x is a divided by two, ठीक है। तो ये होगा minus two divided by a, ठीक है, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। ये है slope of the normal at A comma B, ठीक है।
तो अब हम क्या करेंगे, अब हम फिर से स्लोप ऑफ नॉर्मल ही देखेंगे पर दूसरे फार्मूला से, ठीक है ना। तो कौन सा फार्मूला हम यूज़ कर सकते हैं, two point form of a line, okay. Two point form, uh, slope of two points, okay, वो फार्मूला हम यूज़ करेंगे। तो slope of normal passing through one comma two and a comma b, ठीक है, वो क्या होगा, तो y two minus y one, ठीक है, तो b minus two divided by a minus one, ठीक है, ये होगा स्लोप, ठीक है, टू पॉइंट फॉर्म को यूज़ करके, ठीक है। पर ये तो slope of the same normal है, ठीक है ना, जो ये नॉर्मल हो, हो आ, था, ठीक है, उसी का तो हमने स्लोप फाइंड किया था यहाँ पे, तो ये दो स्लोप इक्वल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो अगर हम इसको वन कह दें और इसको टू कह दें तो फ्रॉम वन एंड टू क्या मिलेगा, minus two by a equal to b minus two divided by a minus one, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, minus two multiplied by a minus one equal to b minus two multiplied by a, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, minus two a plus two equal to यहाँ पे a b minus two a, ठीक है ना। तो यहाँ पे माइनस टू ए और माइनस टू ए कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा two equal to a b, ठीक है, या a b is equal to two, ठीक है, ये इक्वेशन हमें मिला। तो इसको हम थ्री कह देंगे, इक्वेशन थ्री। अच्छा, तो a b equal to two मिल गया है हमें, ठीक है, पर हमें क्या फाइंड करना है, ए और बी, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे कि ये जो पॉइंट है ए कॉमा बी वो इस कर्व पर है, ठीक है ना। तो उससे हमें एक और इक्वेशन मिलेगा, ठीक है। तो since a comma b lies on the curve x square equal to four y, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, बी स्क्वायर, क्योंकि सॉरी ए स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि ए ये एक्स कोऑर्डिनेट है, equal to four times b मिलेगा, ठीक है ना। तो ये हमें मिलेगा। तो अब हम अगर यहाँ से बी फाइंड कर ले तो क्या होगा, देखते हैं।
तो इक्वेशन क्या था, a square equal to four b, ठीक है। तो हमें मिलेगा b equal to a square divided by four, ठीक है ना। तो हमें ये मिल गया है। अब हम जो हमें वैल्यू मिला है, ठीक है, b is equal to a square divided by four, उसको हम सब्सटीट्यूट करेंगे, ठीक है, किस इक्वेशन में, इक्वेशन थ्री में, ठीक है। तो अगर हम इस इक्वेशन को इक्वेशन फोर बोल दे, ठीक है, तो सब्सटीट्यूटिंग फोर इन थ्री, ओके, थ्री जो इक्वेशन है वो क्या है, a b equal to two, ठीक है ना, a b equal to two, तो ए मल्टीप्लाइड बाय बी क्या है यहाँ पे, a square divided by four equal to two, ठीक है ना, ऐसे मिलेगा। तो a multiplied by a square होता है a cube divided by four equal to two, ठीक है। तो हमें मिलेगा a cube equal to two multiplied by four, ठीक है। तो a cube is equal to eight, ठीक है ना। तो ए क्या हो जाएगा, टू, ठीक है, ए इज टू। तो substituting, uh, this equation five, okay, right, substituting ये इक्वेशन फाइव किस इक्वेशन में, इक्वेशन फोर में, ठीक है। तो सब्सटीट्यूटिंग फाइव इन फोर हमें क्या मिलेगा, b is equal to two square divided by four, ठीक है। तो b is equal to four divided by four, तो उसका मतलब b is equal to one, ठीक है ना। तो ये हमें मिला है, ठीक है। देयरफॉर द रिक्वायर्ड पॉइंट क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट है टू और वाई कोऑर्डिनेट है वन, ठीक है, इज द रिक्वायर्ड पॉइंट, ठीक है। तो, अ, ये equation two comma one, the point required is two comma one, so the ओके, तो हमने पॉइंट फाइंड किया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम फाइंड करेंगे इक्वेशन ऑफ द नॉर्मल। तो हमें पॉइंट फाइंड, अ, करना ही था, यहाँ पे टू कॉमा वन हमें मिला है, पर हमें क्या फाइंड करना है, इक्वेशन ऑफ द नॉर्मल, ठीक है ना। तो, तो उसके लिए हमें स्लोप चाहिए, ठीक है। तो स्लोप क्या होगा, तो अगर हमें स्लोप फाइंड करना है तो ये फॉर्मूला हमें यूज़ करना होगा, ठीक है ना। तो slope of the normal at A comma B, जो कि हमें मिला है टू कॉमा वन, ठीक है। तो slope of normal at two comma one, ठीक है, इज इक्वल टू फॉर्मूला क्या था, माइनस टू बाई ए था, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, माइनस टू बाई टू मिलेगा, ठीक है, और वो होगा माइनस वन, ठीक है ना। तो स्लोप भी हमें मिल गया है। अब हम equation of the normal find करेंगे। तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल एट ये पॉइंट, ठीक है ना, two comma one is y minus one, ठीक है, इक्वल टू स्लोप क्या है, माइनस वन, ठीक है, multiplied by x minus two, ठीक है, ऐसे आ जाएगा। तो ये होगा y minus one equal to minus one multiplied by x is minus x, minus one multiplied by minus two क्या होता है, प्लस टू, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, y प्लस एक्स, ठीक है, अगर हम ये x यहाँ पे ले आए और अगर ये हम माइनस वन यहाँ पे ले आए तो क्या मिलेगा, टू प्लस वन, ठीक है। तो हमें मिलेगा y plus x equal to three, ठीक है, या x plus y equal to three, ठीक है। तो ये था इक्वेशन ऑफ नॉर्मल। तो कौन सा ऑप्शन है, option A is the correct answer, ठीक है ना, option A is the correct answer. तो हमने Problem 23 सॉल्व किया है। अब हम Problem 24 की ओर बढ़ते हैं, ठीक है ना। तो Problem 24 अगर हम देखें यहाँ पे, तो वो क्या है, the points on the curve nine y square equal to x cube, ठीक है, where the normal to the curve makes equal intercepts with the axis are. तो ये चार ऑप्शन हमें दिए हैं, ठीक है ना। तो देखो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको डायग्राम ही ड्रॉ ही करना होगा, ठीक है ना। तो हमें कर्व क्या दिया हुआ है, nine, nine y square equal to x cube, ठीक है। और, अ, हमें क्या फाइंड करना है, हमें पॉइंट्स फाइंड करने हैं कर्व पर जहाँ पे normal to the curve equal intercepts करता है एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को, ठीक है ना। तो हम डायग्राम देखते हैं कैसा होगा। तो अगर ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है यहाँ पे, ठीक है ना, और अगर ये एक कर्व है तो ऐसा एक हम कर्व लेते हैं, ठीक है, कोई ऐसा एक कर्व, कौन सा भी कर्व हम ड्रॉ कर सकते हैं, वो इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है ना। तो अगर नॉर्मल हमें ड्रॉ करना है, ठीक है, तो वो नॉर्मल कैसा होगा, ऐसा, ठीक है, एट दिस पॉइंट जो हम कह सकते हैं ए कॉमा बी, ठीक है। तो अगर नॉर्मल है यहाँ पे तो टेंजेंट भी हमें देखना होगा, ठीक है ना। अगर ये टेंजेंट है at the point A comma B, ठीक है, ऐसे, तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे, ये दो पॉइंट, वो क्या हो गए, सी कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा सी, ठीक है। ऐसा कुछ आपको डायग्राम मिलेगा, ठीक है ना। तो ये कर्व है जिसका नाम क्या है, nine y square equal to x cube, ठीक है। और, अ, ये जो नॉर्मल है वो किस पॉइंट पर है, ए कॉमा बी, ठीक है, और वो नॉर्मल इक्वल इंटरसेप्ट्स करता है, ठीक है, एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर, ठीक है। तो ये डायग्राम हमें मिला है, तो इस डायग्राम को हमें यूज़ करना है अब। तो कर्व क्या दिया हुआ है, nine y square equal to x cube, ठीक है, और हम लेंगे let A comma B be point on the curve nine y square equal to x cube at which the normal, ठीक है, makes an equal intercept, okay, equal intercepts, uh, 0 comma c and c comma 0 on the axis, ठीक है।
तो हमें अब क्या करना होगा, हमें पहले इस टेंजेंट का स्लोप फाइंड करना होगा, ठीक है ना। तो हम इस नॉर्मल का, सॉरी, इस नॉर्मल का स्लोप फाइंड करना होगा। तो इस नॉर्मल का स्लोप हम दो तरीके से फाइंड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो पहला तरीका क्या है, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल, ठीक है, passing through the points zero comma C, zero comma C, ठीक है, और सी कॉमा ज़ीरो, ठीक है। तो slope of the normal passing through this two points, तो वो क्या होगा, y two minus y one, ठीक है, divided by x two minus x one, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, minus c divided by c, ठीक है ना। तो ये होगा माइनस वन, क्योंकि सी और सी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। तो माइनस वन हमें मिलेगा। अब ये हमें स्लोप ऑफ नॉर्मल डायरेक्टली मिल गया है। अब हम क्या करेंगे, स्लोप ही फाइंड करेंगे पर दूसरे तरीके से। सो स्लोप ऑफ नॉर्मल, ठीक है, at the point A comma B, ठीक है, क्योंकि जो नॉर्मल है वो किस पॉइंट पर है, ए कॉमा बी, तो हमें स्लोप ऑफ द नॉर्मल उसी पॉइंट पर फाइंड करना होगा, ठीक है ना। तो विच इज़ इक्वल टू, आपको फॉर्मूला पता है, one minus one by d y by d x at the point A comma B, ठीक है, ये तो फॉर्मूला आपको पता है। तो which is equal to minus one divided by, अगर हम अब d y by d x देखें यहाँ पे, तो वो क्या होगा, nine y square equal to x cube है। तो अगर हम दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करें तो क्या मिलेगा, nine multiplied by two y d y by d x, ठीक है, इक्वल टू ये होगा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये आपको मिल जाएगा। और अब हमें क्या मिलेगा, d y by d x equal to three x square multiplied by, ये नाइन मल्टीप्लाइड बाई टू जो एटीन है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, और ये वाई भी, तो हमें ये मिलेगा। तो d y by d x equal to three one ज़ार थ्री, थ्री सिक्स ज़ार एटीन, ठीक है ना। तो x square divided by six y, ये हमें d y by d x मिलेगा, ठीक है ना। तो ये हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, x square divided by six y at the point A comma B, ठीक है। तो this is equal to minus one divided by x क्या है ए, तो a square divided by six multiplied by y क्या है बी, ठीक है ना। तो हमें क्या मिलेगा, minus six b divided by a square, ठीक है।
तो फिर से हमें स्लोप मिला है जो कि बी और ए की टर्म्स में है, और ये जो स्लोप था वो कांस्टेंट था। तो इस इक्वेशन को हम वन कह देंगे और इस इक्वेशन को टू, ठीक है। दोनों स्लोप तो इक्वल होंगे क्योंकि जो हमने स्लोप्स फाइंड किए हैं वो सेम नॉर्मल के हैं, ठीक है ना। तो फ्रॉम वन एंड टू, ठीक है, हमें क्या मिलेगा, minus one is equal to minus six b, ठीक है, डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर, ठीक है, ऐसे मिलेगा। तो ये माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा one equal to six b divided by a square, ठीक है। तो अब हम अगर ये ए स्क्वायर यहाँ पे ले आए तो क्या होगा, a square equal to six b, ठीक है ना। तो ये इक्वेशन हमें मिला है, तो उस इक्वेशन को हम इक्वेशन थ्री कह देंगे, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, अब हम ये ए और बी फाइंड करेंगे क्योंकि हमें क्या फाइंड करना है, points, okay, a comma b जो पॉइंट है वो हमें फाइंड करना है। तो इस इक्वेशन से हम डायरेक्टली ए और बी फाइंड नहीं कर सकते, तो एक और इक्वेशन यूज़ करना होगा। तो वो होगा क्या और कैसे फाइंड करेंगे, तो ये जो पॉइंट ए कॉमा बी है वो कर्व पर है, ठीक है ना, इस कर्व पर है, तो इस कंडीशन को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। ये आपने बहुत बार यूज़ किया है, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व करने को। तो since a comma b lies on the curve 9y square equal to x cube, therefore a comma b satisfies the equation of the curve 9y square equal to x cube, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, 9 मल्टीप्लाइड बाय y क्या है, y b है, तो b स्क्वायर मिलेगा, ठीक है, इक्वल टू x क्या है, a, तो a क्यूब मिलेगा, ठीक है। ऐसे हमें इक्वेशन मिलेगा, ठीक है। तो ये था दूसरा इक्वेशन जो कि हम फोर कहेंगे, ठीक है ना। तो अब हमें क्या करना है, हमें थ्री और फोर ए और बी के लिए सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो इक्वेशन थ्री है उसमें बी को कोई पावर नहीं है, ठीक है ना। इसमें पावर क्या है बी का, टू। तो अगर हम यहाँ पे दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो हमें बी स्क्वायर मिलेगा, तो वो स्टेप हम कर लेंगे इक्वेशन थ्री के लिए, ठीक है। तो From three, okay, squaring both sides, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है ना, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स हमें क्या मिलेगा, a square the whole square equal to six b the whole square, ठीक है। तो ये होगा a raise to four equal to thirty six b square, okay. तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम, अ, जो बी स्क्वायर है, ठीक है, अ, उसको सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं इस इक्वेशन में, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हमें ये जो इक्वेशन है फोर, ठीक है, उससे हमें बी स्क्वायर फाइंड करना होगा, ठीक है। तो देखते हैं from four what will be b square, तो b square is equal to a cube divided by nine, ठीक है, क्योंकि नाइन मल्टीप्लाइड था, तो from four b square is equal to a cube divided by nine, ठीक है। तो हमें अब ये दो इक्वेशन को ही देखना है, तो कौन सा वो नंबर है, इक्वेशन फाइव और इक्वेशन सिक्स, ओके, इन दोनों को ही हम देखेंगे और ये दोनों सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो सब्सटीट्यूटिंग सिक्स इन फाइव, ठीक है, ऐसे अगर हम कर ले तो क्या मिलेगा, a raise to four equal to thirty six, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय बी स्क्वायर जो कि a cube divide by nine है, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, a raise to four is equal to nine one ज़ार नाइन, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स, ठीक है, तो four multiplied by a cube मिलेगा, ठीक है ना। तो अगर हम इस फोर ए क्यूब को यहाँ ले आए तो क्या मिलेगा, a raise to four minus four a cube equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ए क्यूब कॉमन ले सकते हैं, तो a cube multiplied by a बचेगा minus four equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, a cube is equal to zero और a minus four is equal to zero, ठीक है। तो कौन से नंबर का क्यूब ज़ीरो होगा, ज़ीरो का ही क्यूब ज़ीरो है तो ए होगा ज़ीरो, ठीक है ना। तो comma a is equal to four ऐसा मिलेगा, ठीक है। तो, तो दो इक्वेशन या दो वैल्यूज़ ए के लिए हमें मिल गए हैं। अब अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन में सिर्फ क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स कोऑर्डिनेट तो सिर्फ फोर है, ठीक है। तो ये जो a इक्वल टू ज़ीरो है वो हम डिस्कार्ड कर लेंगे, ठीक है, पहले ही, ठीक है। तो हमें a इक्वल टू फोर लेना है अब, ठीक है। तो अगर हम इस इक्वेशन को देखें अब, ठीक है, इक्वेशन सिक्स, और अगर हम ये वैल्यू ऑफ ए को सब्स्टिट्यूट करें उस इक्वेशन में तो हमें क्या मिलेगा देखते हैं, ठीक है। तो सब्सटीट्यूटिंग ये a equal to four in six, ठीक है, जो कि ये इक्वेशन है, तो हमें क्या मिलेगा, b square equal to four cube divided by nine, ठीक है। तो b square is equal to यहाँ पे आ जाएगा फोर क्यूब है सिक्सटी फोर, ठीक है, डिवाइडेड बाय नाइन, ठीक है। तो b is equal to plus और minus root of sixty four divided by nine, ठीक है। तो b is equal to plus और माइनस रूट ऑफ सिक्सटी फोर होता है एट और रूट ऑफ नाइन है थ्री, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन हमें आ जाएंगे b के, b is equal to plus और माइनस एट बाई थ्री। तो देयरफॉर ए कॉमा बी है वो क्या हो जाएगा, ए तो हमें फोर मिला था, ठीक है, कॉमा बी हमें क्या मिला है प्लस और माइनस एट डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है ना, इज दी रिक्वायर्ड पॉइंट, ठीक है। तो देयरफॉर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन इज ए, ठीक है, इज दी करेक्ट ऑप्शन, ठीक है, A is the correct option, okay. तो हमने Problem 24 भी सॉल्व कर दिया है, ठीक है। तो इस Video में बस इतना ही। अब अगर आपको ये Video पसंद आए तो Video को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा इस Video को शेयर करें। मैं आपको मिलूँगा अगले Video में।